नमस्कार, मैं amit bhobhia. दोस्तों, दुनिया भर के अंदर ऐसी बहुत सी घटनाएं होती हैं जिनका आपको पता नहीं होता, लेकिन आज मैं आपको इतनी अच्छी चीज बताऊंगा जिससे आपको यह ज्ञान होगा कि भारत के अंदर और दुनिया के अंदर कब कौन से मौसम में ज्यादा बरसात हो सकती है, कौन से मौसम में ज्यादा सूखा पड़ सकता है, कौन से मौसम में मौसम सामान्य रह सकता है। ये सब तय होता है समंदर से। और समंदर की स्थिति को समझने के लिए आपको तीन चीजें समझनी होगी, एक नॉर्मल कंडीशन, एक El Niño और तीसरी La Niña. और El Niño की वजह से इस बार दिसंबर के महीने में ही गेहूं ने अपनी बालियां निकालनी शुरू कर दी और जो संकेत है कि आने वाले वक्त में सूखा पड़ेगा और हो सकता है इस बार गेहूं का, सरसों का, जौ का उत्पादन बहुत कम हो। तो ये El Niño और La Niña है क्या, पहले इसको समझो। ये है एक नॉर्मल मैप जिसके अंदर आपको वाटर का मूवमेंट साउथ अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया की ओर होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये सामान्यतः होता है भूमध्य रेखा के ऊपर ऐसा होता है। और आप एक चीज और नोट करेंगे कि जो इधर को जा रहा है वाटर का मूवमेंट, हॉट वाटर का मूवमेंट जो जा रहा है, ऐसे में इसे कहा जाता है कि ट्रेड वेव्स जो है वो नॉर्मल चल रही है। लेकिन जब लो नियो की कंडीशन होती है जो पिछले तीन साल से थी, उस कंडीशन में क्या होता है कि बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग लो नियो जो ट्रेड वेव्स है वो चलती है। और जब ये ट्रेड वेव्स बहुत स्ट्रॉन्ग चलती है तो भारत को इसका यह फायदा होता है कि साउथ अमेरिका से आता हुआ गर्म पानी जो है वो ऑस्ट्रेलिया तक आता है और उससे भारत के अंदर बरसात के चांस बढ़ जाते हैं, अच्छा मानसून रहता है और अच्छी फसलें और अच्छी पैदावार होती है। लेकिन पिछले साल के पिछले तीन साल लो नियो रहा, लेकिन अब El Niño की शुरुआत हो चुकी है। और El Niño की शुरुआत की वजह से हुआ क्या कि ट्रेड वेव्स ऐसे चलनी थी नॉर्मल, अब ये चलेंगी ऐसे। अब ऐसे जब चल रही हैं तो ऑस्ट्रेलिया की ओर ठंडा पानी रहेगा, गर्म पानी का मूवमेंट साउथ अमेरिका की ओर हो जाएगा और ऐसे में भारत के अंदर बरसात की संभावना पूरी तरीके से कम हो जाएगी। और जब बरसात की संभावना कम हो जाएगी तो तापमान बढ़ेगा और तापमान बढ़ेगा तो जो रबी की फसलें हैं वो अच्छे से नहीं हो पाएंगी और उसी के साथ जो खरीफ की फसलें हैं वो बरसात की बरसात ना होने की वजह से खराब हो जाएंगी। और सितंबर 2023 से El Niño की शुरुआत हो चुकी है और यही वजह है कि इस बार बहुत से किसान भाई बोल रहे हैं कि हमारे यहाँ मौसम ज्यादा ठंडा नहीं है और इस वजह से गेहूं ने दिसंबर के महीने में ही बालियां निकालनी शुरू कर दी है। तो आप लोगों को मैं यही कहना चाहता हूं कि इस बार आपकी जितनी भी फसलें हैं और खरीफ में जो फसलें बोएं उस वक्त आप ये ध्यान रखते हुए बोएं कि इस बार सूखा पड़ सकता है, सूखा पड़ने की संभावना है।
El Niño और लो नियो क्या है ये मैंने आपको बता दिया। लो नियो जब दुनिया में आता है उस वक्त सबसे ज्यादा इसका फायदा भारत को होता है। नॉर्मल कंडीशन में भी भारत को फायदा होता है, लेकिन जब El Niño आता है तो भारत समेत ऑस्ट्रेलिया, भारत और मतलब एशिया के सारे देश और ऑस्ट्रेलिया से लेके एशिया के सारे देशों तक आप आएंगे तो इस पूरे एरिया के अंदर नुकसान होता है, सूखे का जो है प्रभाव रहता है। खैर, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको इससे पहले पता था इसका तो भी बताएं, और आपके यहाँ भी खेत में ऐसी कोई दिक्कत दिखाई दे रही है तो भी ज़रूर बताएं। देखते रहिए ABC India.